स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी का फिर से एक नई वीडियो में। आज आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो लेके आए हैं। जैसे कि आप सभी को बताने वाले हैं कि ठंड में कहां कहां पर छुट्टी दिया गया है और किस जिला में प्रकाशित किया गया है। पहले तो बता दें आपको कि बिहार में आंगनबाड़ी केंद्र बनना बंद भी करना स्टार्ट हो गया है, कहीं पर समय परिवर्तन किया गया है तो कहीं आंगनबाड़ी केंद्र बंद करने का भी आदेश मिल गया है। अब देखिए आपको समझना है कि आंगनबाड़ी केंद्र बंद करने के दौरान आपको कौन सी गतिविधि करना है और क्या करना है और कहाँ पर ये लेटर निकाला गया है, सही जानकारी आपको मिलेगा। सारा जगह का लेटर हमारे पास आ चुका है और न्यूज़ भी हमारे पास है, तो प्लीज़ वीडियो को आप लोग देखिएगा और बहनों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। सबसे पहले आप लोगों को दिखा दें, ये बिहार सरकार शिक्षा विभाग के द्वारा प्रकाशित किया गया है, जो कि कार्यालय जिला शिक्षा पदाधिकारी पश्चिम चंपारण बेतिया से निकाला गया है, जो कि ये बेतिया जिला में ही सिर्फ कार्यरत होगा। यानी कि जहाँ पर लेटर, जहाँ के डीएम आदेश दे रहे हैं, अभी आईसीडीएस का लेटर कहीं भी नहीं निकाला गया है। अगर आईसीडीएस का निकल जाता है तो पूरे बिहार में वर्क करेगा वो भी, पूरे बिहार के आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के लिए। लेकिन अगर आपके डीएम आदेश निकाल रहे हैं, यानी कि हर जिला जिला बाय वो कार्य करेगा। तो ये देखिए आदेश है, लेकिन बेतिया जिला के लिए है। इसको थोड़ा सा बता दें, इसमें देखिए कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो कि आपको समझना जरूरी है। देखिए बोला गया है कि कार्यालय आदेश जिले में चल रही शीतलहर को, ठंड को देखते हुए, बच्चों को स्वास्थ्य को प्रभावित करते हुए, प्रतिकूल प्रभाव को देखते हुए ये आंगनबाड़ी केंद्र को, मतलब कि यहाँ पर देखिए बोला वर्णित पदाधिकारी महोदय द्वारा आदेशानुसार कक्षा एक से आठ तक के सभी सरकारी निजी स्कूल विद्यालय उपसंचालित सभी तेरह एक से दिनांक सोलह तक बंद रहेगा। देखिए यहाँ पर एक चीज़ देख सकते हैं आप लोग, ये सभी लेटर में आपको देखना है कि अगर डीएम निकाले लेटर या कोई भी निकाले तो आपको ये देखना है कि क्या उसमें आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को जिक्र किया गया है या नहीं किया गया है। इसमें आप लोग साफ तौर से देख सकते हैं, यहाँ पर कहीं भी आंगनबाड़ी केंद्र का जिक्र नहीं किया गया है इस लेटर में। तो आपको बिल्कुल भी इस लेटर का अपने मतलब से मतलब नहीं रखना है, यानी कि जब तक आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को या आंगनबाड़ी का नाम जब तक इस लेटर में ना लिखाए कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता भी बंद रखेगी, तब तक आप सभी को नहीं मानना है। तो देखिए बेतिया में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए कोई लेटर नहीं है, यानी कि वहाँ समय परिवर्तन किया गया है। हाँ, आपको अगर टाइम है तो साढ़े नौ बजे के बाद आप लोग केंद्र संचालित कर सकते हैं और उसके बाद इसके बीच में आप कर सकते हैं साढ़े तीन बजे तक। लेकिन वहाँ पर बेतिया में आंगनबाड़ी केंद्र को बंद करने का आदेश नहीं है। इसमें देखिए कहीं भी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को चर्चा नहीं किया गया, इसलिए आपको इस लेटर का कोई भी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के लेन देन नहीं है। चलिए हम लोग नेक्स्ट लेटर की ओर चलते हैं। अब देखिए बता दें ये न्यूज छापा गया है जो कि पेपर में प्रकाशित किया गया है। ये छपरा तेरह एक दो हज़ार चौबीस को छापा गया है, जो कि न्यूज है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ठंड से बच्चों को मिली राहत। अब क्यों मिली राहत, तो देखिए यहाँ पर बोला गया है कि वर्ग एक से आठ तक सभी स्कूल सोलह तक बंद रहेंगे। यानी कि हम देख रहे हैं कि बहुत सारी जगह पर सोलह तक बंद करने का आदेश दिया जा रहा है, लगभग सोलह तक ही दिया जा रहा है। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि क्या इसमें आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की चर्चा की गई है या नहीं। देखिए बोला गया लगातार ठंड बढ़ते हुए शीतलहर को देखते हुए प्रशासनिक एवं सारण जिले के सभी आंगनबाड़ी सहित, देखिए यहाँ पर साफ तौर से यहाँ पर देखिए चर्चा किया गया है कि सभी आंगनबाड़ी सहित यानी कि छपरा में आंगनबाड़ी केंद्र भी बंद रहेंगे। अब देखिए, अब बंद रहने के दौरान आपको क्या करना है, इसमें बोला गया है। छपरा में आंगनबाड़ी सहित स्कूलों में क्लास एक से लेकर आठ तक सभी पढ़ाई सोलह जनवरी तक स्थगित करने का आदेश दिया जा रहा है। और आप लोगों को बोला गया है यहाँ पर देखिए कि शुक्रवार को जिले के तापमान 9 डिग्री से नीचे पहुँच गया था। ऐसे में सारण जिला के डीएम शाह अमीर ने अपने आदेश जारी करते हुए जिले के सभी निजी एवं सरकारी स्कूलों को क्लास एक से लेकर आठ तक आंगनबाड़ी केंद्र सहित पढ़ाई को स्थगित करने का कहा है। क्लास नौ से ऊपर क्लास का संचालन सुबह दस बजे से तीन बजे तक होगा। उसके बाद बोला गया तक संचालित करने का आदेश दिया गया है, जबकि मिशन दक्ष एवं बोर्ड परीक्षा से संबंधित क्लास पूर्ववत चालित किया जाएगा, यानी कि जिसे कर रहा है उसे किया जाएगा, जो कि परीक्षा जिनका है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को क्या ध्यान रखना है, तो यहाँ पर उनको देखिए अगर लेटर में आपको आगे लेटर में दिखाएंगे जिसमें बोला गया कि आंगनबाड़ी केंद्र बंद है, आपके शिक्षा संस्थान बंद है, लेकिन जो कार्यकर्ता है वो आंगनबाड़ी केंद्र पर आएगी और जैसे पोषण टेकन है या कोई भी अटेंडेंस जो वगैरह वगैरह है वो आप लोगों का बनेगा। और बच्चों को अब क्या है, क्या गर्म पकड़ भोजन देना है, इसकी जानकारी अगर आपके डीएम देते हैं या आपके डीपीओ सीडीपीओ देते हैं तो उसके आदेश पर आपको करना है। और कोई भी न्यूज़ देखने से बाद आप लोग अपने ग्रुप का जो सेक्टर है आप लोग उसमें एक बार मैसेज कर दें क्या हमारे यहाँ पर छुट्टी है या नहीं। इस प्रकार से आप लोग ज़रूर आदेश प्राप्त करने अपने विभाग से सौ प्रतिशत आप लोग सेफ रहें, ठीक है। चलिए हम लोग देखते हैं अब नेक्स्ट। ये आप लोगों को बेगूसराय समाहरणालय से निकाला गया था, जो कि आईसीडीएस के शाखा निकाला गया था, खास करके आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए ही। तो इसमें देखिए बोला गया था कि जिसमें कि आंगनबाड़ी केंद्र संचालित स्कूल पूर्व बंद रहेंगे। इसमें आप लोगों को पहले ही बता चुके हैं कि इसमें आंगनबाड़ी केंद्र बंद रहेंगे। तो कब तक बोला गया था, अपराह्न तेरह एक दो हज़ार चौबीस तक निर्धारित किया गया था, यानी कि आज तक ही ये छुट्टी था, लेकिन इसका हो सकता है इसको बढ़ा दिया जाए भी जाए, क्योंकि अब देख ठंडी बढ़ते जा रहा है तो छुट्टी बढ़ भी सकता है। तो इसका जल्दी लेटर फिर आएगा और छुट्टी बढ़ने का आदेश भी आपको मिल जाएगा। फिर हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। ये देखिए आप लोग बोला गया है न्यायालय जिला दंडीय अधिकारी पटना, ये पटना से आदेश जारी किया गया है। आदेश में देखिए बोला गया है कि इस कार्यालय के आदेश द्वारा इतना इतना आठ एक दो हज़ार चौबीस के क्रम में जिले के ठंड मौसम और कम तापमान रूप से सुबह और शाम को किया जा रहा है। इसके कारण बच्चों में स्वस्थ एवं जीवन में प्रतिकूल प्रभाव बढ़ने का संभावना है। अतः डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह जो कि आपके वहाँ के डीएम हैं, पदाधिकारी जो कि पटना के डीएम हैं, उनके द्वारा ये लेटेस्ट प्रकाशित किया गया है। धारा 144 लगाया गया है जिसमें कि आप लोग बाहर नहीं निकल सकते हैं ठंडी में। इस प्रकार से धारा लगाते हुए निजी सरकारी विद्यालयों, प्री स्कूल, देखिए यहाँ पर आंगनबाड़ी केंद्र का जिक्र भी किया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं प्री एवं आंगनबाड़ी केंद्र सहित। तो जब आंगनबाड़ी केंद्र का जिक्र किया जाता है तभी आप सभी को मानना है। अब यहाँ पर देखिए बोल दिया गया कि आंगनबाड़ी केंद्र यहाँ पर पूर्ण रूप से स्वच्छता संस्थान जो है वो बंद रहेंगी, लेकिन आंगनबाड़ी केंद्र को देखिए बोला गया है वर्ग नौ से ऊपर के सभी गतिविधि पूर्व आदेश अनुसार पूर्व नौ बजे से अपराह्न तीन बजे तक पश्चात सावधानी के जाएगी एवं मिशन दस के बोर्ड परीक्षा हेतु संचालित की जा सकती है, यानी कि जहाँ पर बोर्ड परीक्षा है वो कर सकते हैं। ठीक है, इस प्रकार से आदेश यहाँ पर देखिए निकाला गया है। यहाँ पर डीएम का सिग्नेचर भी देख सकते हैं, यहाँ पर उनका मोहर भी देख सकते हैं आप लोग। अब नेक्स्ट लेटर की ओर देखते हैं हम लोग के न्यायालय जिला दंडीय अधिकारी वैशाली से जारी किया गया है, यानी कि उनके डीएम के द्वारा वैशाली जिला में जारी किया गया है। यहाँ पर भी आप लोगों को देख सकते हैं कि बोला गया है आयुक्त सहित सभी मुजफ्फरपुर के एवं पत्रांक इतना इतना दिनांक ग्यारह एक दो हज़ार चौबीस जिला शिक्षा पदाधिकारी वैशाली के पत्रांक इतना इतना के दिनांक ग्यारह एक दो हज़ार चौबीस के क्रम में जिले के ठंड मौसम को प्रतिकूलता को देखते हुए यहाँ पर भी देखिए छुट्टी घोषित किया गया है। अब देखिए यहाँ पर क्या आंगनबाड़ी केंद्रों को बंद करने का आदेश मिला है या नहीं मिला है, इसको भी आप लोग को देखना है। यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं, आप लोग यहाँ पर देखिए साफ तौर से मेंशन किया गया है कि सभी प्री स्कूल एवं आंगनबाड़ी केंद्र सहित यहाँ पर बंद रहेंगे। अब देखिए कहीं पर बंद करने का, कहीं समय चेंज करने का, यहाँ पर देखिए हेल्प गतिविधियों को दिनांक पूर्व आदेश के अनुसार साढ़े नौ बजे से पूर्वाह्न चार बजे तक किया जाएगा। पश्चात सरकारी स्कूल सरकारी मिशन रहेगा एवं परीक्षा बोर्ड हेतु इस प्रकार से आदेश दिया गया है। तो देखिए हम आप लोगों को बता रहे हैं फिर से कि आप लोग अपने एक बार अपने सेक्टर में जरूर मैसेज कर लें कि क्या हमारे यहाँ पर छुट्टी है या नहीं। जो भी इस लेटर को देखने के बाद, सूचना देखने के बाद आप लोग अपने सेक्टर में एक बार मैसेज करके ज़रूर देख लें। और आप लोगों को चलिए और, और दिखाते हैं। देखिए ये समाहरणालय मुजफ्फरपुर से जारी किया गया है। ये भी देखिए आप लोग यहाँ पर साफ तौर से लिखा गया है, वर्तमान में जिले में ठंड प्रतिकूलता को देखते हुए स्वस्थ में जीवन को प्रतिकूलता का प्रभाव पड़ने के कारण अतपुर यानी कि वहाँ के डीएम हैं जो कि एक सौ चौवालीस धारा लगाते हुए उन्हें मुजफ्फरपुर एवं विश्वविद्यालय यहाँ पर देखिए प्री स्कूल एवं आंगनबाड़ी केंद्र, यहाँ पर भी देखिए प्री स्कूल एवं आंगनबाड़ी केंद्र का जिक्र किया गया है, यहाँ पर भी बोला गया है। अब देखिए इनको क्या बोला गया है, मुजफ्फरपुर में देखिए समाहरणालय का जो लेटर निकाला गया है इसमें देखिए बोला गया आप लोगों को कि आप सभी को साढ़े नौ बजे से लेकर साढ़े तीन बजे तक यानी कि तीन तीस तक आप लोगों को केंद्र संचालित करना है। तो इसमें देखिए आंगनबाड़ी केंद्र बंद नहीं आदेश मिला है, ठीक है। मुजफ्फरपुर में आंगनबाड़ी केंद्र करने का बंद का आदेश नहीं मिला है, आपको समय में परिवर्तित किया गया है। यदि आप लोग मतलब कि अभी तो हम फिलहाल देखें बिहार में तो अभी आपका साढ़े नौ बजे से केंद्र आपका चल ही रहा है, तो ये आपका यहाँ पर कोई भी प्रभाव आप पर नहीं पड़ेगा, क्योंकि आंगनबाड़ी केंद्र का यहाँ पर कहीं भी आ, कोई भी बोला नहीं गया कि आपका बंद रहेगा। बोला गया है कि अगर आंगनबाड़ी केंद्र इससे पहले खुल रही है तो इसके बाद खोलेगी, यानी कि साढ़े नौ बजे के बाद ही आपको ओपन करने का आदेश है। तो इस प्रकार से आपको बंद करने का आदेश नहीं मिला है। चलिए आप और देखते हैं, ये न्यायाधीश जिला अधिकारी पटना जारी किया गया है। इसमें भी आप लोगों को बता दें आंगनबाड़ी केंद्र को बंद करने का आदेश कहीं भी प्राप्त नहीं है। यहाँ पर भी देखिए प्री स्कूल आंगनबाड़ी सहित को यहाँ पर चर्चा किया गया है, लेकिन क्या बोला गया है तो आप लोग यहाँ पर देखिए कि आप लोगों को शिक्षा संस्थान में प्रतिकूलता को देखते हुए नौ बजे से पूर्वाह्न आप साढ़े तीन बजे तक आप लोगों को पश्चात प्रतिबंध लगाया जाता है, यानी कि यदि आप लोग नौ बजे से केंद्र को चला रहे होंगे तो ये प्रतिबंध है, यानी कि नौ बजे के बाद, यानी कि साढ़े नौ बजे के बाद आपको केंद्र को ओपन करना है और साढ़े तीन बजे से पहले आपको ख़त्म कर देनी है। तो यहाँ पर भी देखिए बंद करने का आदेश नहीं मिला है। अब हम लोग देखते हैं ये ये हम लोग देख ही चुके हैं पहले ही।
अब ये देखते हैं, ये आदेश दिया गया है आप लोगों को। इसमें भी देखिए यही साफ तौर से आदेश मिला है कि आंगनबाड़ी केंद्र जो है वो बंद नहीं किया जाएगा। और आप सभी को यहाँ पर देखिए साफ तौर से बोला गया है गतिविधियों संचित संस्था बंद रहेगा, माने कि कहीं पर सचित संस्था को बंद किया गया है और कहीं पे आंगनबाड़ी केंद्रों का ओपन करने का टाइम दिया गया है, टाइम बस चेंज किया गया है। तो इस प्रकार से सभी जगह से लेटर निकल रहा है। मोतिहारी जिला से प्रकाशित किया गया, जो कि पेपर में छापा गया है कि ठंड से बढ़ते हुए हवा के रफ्तार पंद्रह से दस से पंद्रह डिग्री हो चुकी है, तापमान न्यूनतम घटती ही जा रही है। यहाँ पर बोला गया शीतलहर का प्रकोप जारी है, जिले के सभी प्राइवेट व सरकारी विद्यालय आज से सोलह जनवरी तक बंद रहेंगे। अब देखिए इसमें आंगनबाड़ी केंद्र का चर्चा किया गया है या नहीं किया गया है, हम लोग देख लेते हैं। जिले में शीतलहर का प्रकोप जारी है, तापमान लगातार गिरावट हो रही है, शुक्रवार को शरद बढ़ता जा रहा है। यहाँ पर साफ तौर से मेंशन किया गया सभी जिलों एवं सरकारी विद्यालयों में प्री स्कूल एवं आंगनबाड़ी केंद्रों में सभी कक्षाओं की शैक्षिक गतिविधियों को तेरह से सोलह जनवरी तक बंद करने का आदेश दिया गया है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ इस डिस्ट्रिक्ट में भी देखिए आप लोग मोतिहारी जिला में निकल चुका है डीएम का आदेश कि यहाँ पर आंगनबाड़ी केंद्र को बंद करने का आदेश डायरेक्टली। तो यहाँ पर बंद रहेगा और आपको जो केंद्र को ओपन ही करना है, आपको पोषण टेकन पर भी ओपन करते जाना है। और क्या वहाँ पर प्रावधान दिया गया है कि आपको गर्म पका भोजन उनको घर पर पहुँचाना है या करना है, इसकी प्रावधान आपको अपने डीपीओ से पूछ आदेश लेना पड़ेगा, यानी कि अपने एलएस से बात कीजिए आप लोग और ज़रूर से ज़रूर आप लोग इसका संपर्क कर लें ताकि आप लोग सौ प्रतिशत सेफ रहें। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग एक यहाँ पर बोला गया है ठंड के कारण शिक्षिका हुई बेहोश, भर्ती कराया गया जिला में। तो यहाँ पर देख सकते हैं ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ने लगा है, इसके कारण शिक्षकों पर भी प्रभाव होने लगा, तो बच्चा पर तो होना ही है, इसलिए बहुत सारे जिलों में इस प्रकार से किया जा रहा है। अगर आप लोग के यहाँ ठंडी बढ़ रहा है या किस प्रकार से क्या है, इसके बारे में आप लोग कमेंट करके राय अपना जरूर दे सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।